मुँह का स्वाद बढ़ाना हो या कुछ चटपटा खाने का मन करे तो मन में सबसे पहले अचार का ही ख्याल आता है। आजकल मार्केट में कई तरह के अचार उपलब्ध है, जो स्वाद और खुशबू दादी नानी के घर में डाले गए अचार में होती थी, वो बाज़ार के मिलने वाली अचार में नहीं होती। अगर आप भी ऐसा महसूस करते हो तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। आज मैं लेकर आई हूँ दादी नानी के बताए गए आम की अचार की रेसिपी। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर के साथ एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा और चैनल पर नए आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को दबा के ऑल कर लीजिएगा ताकि मेरी रेसिपी की वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
आम का खट्टा अचार डालने के लिए बाज़ार से हमने दो किलो लडवा आम ले लिए हैं। खट्टा अचार के लिए लडवा आम जो होता है सबसे बेस्ट होता है। अब हम इसको छोटे छोटे टुकड़ों में कटवा लेंगे। मेरे पास काटने का मशीन नहीं है फ्रेंड, इसीलिए हम बाज़ार से ही आम को कटवा ले रहे हैं। अगर आपके पास है तो आप अपने पसंद के अनुसार यहाँ पर आम के पीसेस को बड़ा या छोटे टुकड़ों में काट सकते हो। तो ये देखिए, हमने बाज़ार से कटवा के आम को घर ले आए हैं। इसका जो गुठलिया है उसको हमने हटा दिए हैं। अब हम यहाँ पर एक चीज़ दिखाना चाहते हैं फ्रेंड आप सबको। गुठलिया के अंदर आम में एक पतला बटर पेपर जैसा परत रहता है, उसको इस तरह से आप चुन के ज़रूर हटाएं, नहीं तो ये जो है आपका अचार को ख़राब कर देगा। ये देखिए, इस तरह से हमने सारे आम को साफ कर लिए हैं। तो चलिए इसको हम धो लेते हैं। तो यहाँ पर एक बड़ा पतीला ले लिए, उसमें हम सारे आम को डाल देंगे और आम को हम तीन से चार बार साफ पानी में अच्छे से मसल मसल के धो लेंगे ताकि इसमें जो गंदगी है वो अच्छे से धुल जाए और साफ हो जाए। तो आम को हमने अच्छे से चार बार धो लिए हैं। तो चलिए इसको हम एक बड़ा सा छालनी ले लिए हैं, जो स्टीम वाला थाली नहीं होता वही ले लिए। इसमें हम आम को निकाल लेंगे। इसमें बहुत ही इजी से जो है आम का पानी झड़ जाएगा और इसको हम झड़ने के लिए 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। इसके बाद इसको धूप दिखाएंगे। आम का पानी झड़ चुका है, अब हम इसमें धूप लगाएंगे। तो एक साफ कॉटन का कपड़ा ले लिए, उसको हम धूप में पसार के इसके ऊपर आम को डाल के एक दिन का धूप दिखाएंगे। सिर्फ एक ही दिन का धूप दिखाना है फ्रेंड, पाँच से छः घंटा के लिए। इससे ज़्यादा आप इसमें धूप ना लगाएं, वरना आपका अचार टाइट हो जाएगा और खाने में अच्छा नहीं लगेगा। अगर आपके वहाँ बारिश हो रहा हो या फिर धूप नहीं हो तो पंखा के नीचे आप इस तरह से पसार के 24 घंटा के लिए इसको रख सकते हो। तो चलिए शाम को मिलते हैं।
तो ये देखिए, हम एक दिन का धूप आम में लगा लिए हैं। अब हम इसमें नमक और हल्दी के साथ आम को अच्छे से मिलाएँगे। तो यहाँ पर हम स्वाद अनुसार नमक डाल रहे हैं। अगर ग्राम में बोलिएगा तो सौ ग्राम नमक है और दो बड़े चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर और नमक के साथ अच्छे से हम आम को मिला लेंगे। तो यहाँ पर एक बात का ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, जिस पतीला में या फिर चम्मच में आम का इस तरह से आप मिलाएँ, उसमें पानी या फिर पानी का नमी नहीं रहना चाहिए, वरना आपका अचार ख़राब हो जाएगा। तो ये देखिए, हमने अच्छे से हल्दी और नमक के साथ आम को मिला लिए हैं। अब इसको हम ढक के पूरे रात के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, पूरे रात नमक और हल्दी मिला के हमने आम को ढक के रखे थे। तो यहाँ पर जो हमने नमक मिलाए थे ना, उसके वजह से आम ने कितना सारा पानी छोड़ा, देख सकते हो। ये देखिए, यहाँ पर हमारा जो आम है लगभग ट्वेंटी परसेंट तक गल चुका है, नमक ने इसको गला दिया है। तो चलिए इसका जो पानी है इसको हम झाड़ लेते हैं। तो यहाँ पर एक बड़ा सा छालनी ले लिए, उसमें हम आम को डाल के इसको पानी को झड़ने के लिए छोड़ देते हैं और इधर हम मसाला का तैयारी कर लेते हैं। तो गैस ऑन करके हमने एक पैन गरम करने के लिए बिठा दिए हैं। उसमें हम 25 ग्राम के करीब मेथी दाना ले लेंगे। मेथी दाना यहाँ पर ज़्यादा इस्तेमाल ना करें, वरना आपका अचार जो है तीता हो जाएगा। अब हम यहाँ पर डाल देंगे दो बड़े चम्मच धनिया, 25 ग्राम के करीब जीरा, डेढ़ से दो बड़े चम्मच यहाँ पर सौंफ ले लिए है। सौंफ से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप चाहे तो यहाँ पर सौंफ का क्वांटिटी ज़्यादा भी कर सकते हो। 25 ग्राम के करीब यहाँ पर काला वाला सरसों या फिर राई ले लिए, आप चाहे तो पीला वाला सरसों भी ले सकते हो। तीखा के लिए सात से आठ सूखे लाल मिर्च, इन सबको हम मीडियम फ्लेम में तब तक भुनेंगे जब तक इसमें से एक अच्छा खुशबू ना आ जाए और अच्छे से भुना ना जाए। तो यहाँ पर हम कुछ और मसाला का इस्तेमाल करेंगे फ्रेंड। तो हम यहाँ पर वही मसाला को रोस्ट कर रहे हैं जिसका पाउडर बनाएँगे। तो ये देखिए लगभग हमारा मसाला जो है अच्छे से भुना चुका है, इसमें बहुत ही अच्छा एक खुशबू भी आ चुका है। तो चलिए इसको हम ठंडा होने देते हैं, इसके बाद इसका पाउडर बनाएँगे और उसी पैन में हम लगभग डेढ़ कटोरी के करीब सरसों का तेल को गरम कर लेंगे। तेल को उतना ही गरम करना है ताकि इसका जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। तो देख सकते हो यहाँ पर हमारा जो तेल है अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम को ऑफ कर देंगे और तेल को ठंडा होने देंगे। और इधर हमने जो मसाला को रोस्ट करके रखे थे वो भी अच्छे से ठंडा हो चुका है। एक मिक्सी के जार में हम सारे मसाला को डाल देंगे और इसका पाउडर बना लेंगे। तो ये लीजिए हमारा अचार का मसाला बन के हो चुका है तैयार। बहुत ही एक अच्छा खुशबू आया फ्रेंड इसमें। इधर हमने जो आम को पानी झड़ने के लिए रखे थे वो भी अच्छे से झड़ चुका है। तो देख सकते हो फ्रेंड कितना सारा पानी झड़ा है, ये देखिए। तो चलिए हम अब हम अचार का मसाला को आम के साथ अच्छे से मिला लेते हैं। तो यहाँ पर एक बड़ा सा हमने पतीला या फिर गमला ले ली, इसमें हम जो तेल गरम करके रखे थे उसमें से आधा तेल डाल देंगे। तो यहाँ पर जो हमारा तेल है हल्का गर्म है, तो यहाँ पर हल्का गुनगुना तेल ही इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि इसमें जो कुछ हम खड़ा मसाला रोस्ट नहीं किए थे वो डालेंगे इसीलिए। तो यहाँ पर एक बड़े चम्मच मंगरेला या फिर काली जीरा जो बोलते हैं आप लोग वो डालेंगे। एक छोटे चम्मच अजवाइन, एक छोटे चम्मच के करीब हींग डाल रहे हैं। हींग से अचार का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब हम यहाँ पर कलर के लिए दो बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल रहे हैं और एक छोटे चम्मच यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं तीखा के लिए। तो यहाँ पर थोड़ा कम ही डालें, पहले भी हम मसाले के साथ लाल मिर्च डाल चुके हैं। अब हम यहाँ पर मसाले के लिए टेस्ट के अनुसार नमक डाल दिए हैं, एक छोटे चम्मच हल्दी पाउडर। इन सारे मसाले के साथ अच्छे से तेल को हम मिलाते हुए तेल को ठंडा कर लेंगे। तो तेल हमारा यहाँ पर ठंडा हो चुका है। अब हम यहाँ पर जो मसाला का पाउडर बनाए थे उसको डाल देंगे और उसको भी हम अच्छे से तेल के साथ मिला लेंगे। तो ये देखिए हमारा मसाला बन के हो चुका है तैयार। अब हम यहाँ पर आम को डाल देंगे और आम के साथ हम अच्छे से मसाला को मिला लेंगे। तो हम आप लोग को बता नहीं सकते फ्रेंड कि हमारे जो घर में कितना सुंदर एक खुशबू आया है, मसाला की वजह से बहुत ही लाजवाब एक खुशबू आया है, एकदम उसका खुशबू से मुंह में पानी आ जा रहा है। तो ये देखिए हमने अच्छे से आम के साथ मसाला को मिला दिए हैं। अब हम यहाँ पर डालेंगे दो बड़े चम्मच भर के विनेगर। विनेगर से आपका अचार जो है दो से तीन साल तक ख़राब नहीं होगा, तो इसको आप ज़रूर डालें। इसी से आपका अचार परफेक्ट भी बनेगा और ख़राब भी नहीं होगा। अब हम विनेगर को अच्छे से आम के साथ मिला लिए हैं। तो ये देखिए हमारा यहाँ पर अचार बन के हो चुका है तैयार। ये देखिए आप चाहे तो इसको चख के भी देख सकते हो। यहाँ पर अगर आपका नमक की मात्रा कम लगे तो डाल सकते हो। अब हम यहाँ पर जो तेल रखे थे वो अच्छे से ठंडा हो चुका है, उसको थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और अच्छे से मसाला और आम के साथ मिला लेंगे। तो हमने अच्छे से तेल को डाल के मिला लिए हैं। अब हम इसको अच्छे से ढक देंगे और ढक के इसको दो से तीन दिन का धूप दिखाएंगे। तो यहाँ पर हम इसीलिए ढक रहे हैं फ्रेंड ताकि इसमें धूल मिट्टी ना पड़े। इसी से एक पतला कॉटन का कपड़ा से ही इसको ढके ताकि इसमें अच्छे से धूप आ जाए। तो इस तरह से हम इसको बांध लेंगे, इसको दो दिन से तीन दिन का धूप अच्छे से दिखा देंगे। इसके बाद आपको तीन दिन के बाद मिलते हैं। तो चलिए फ्रेंड तीन दिन के बाद मिलते हैं। अगर आपके यहाँ धूप नहीं हो तो इसको आप पंखा के नीचे भी एक हफ्ता के लिए रख सकते हो। इस तरह से दो से तीन दिन हम अचार में धूप लगाएंगे और बीच-बीच में चला लेंगे ताकि अचार में जो है अच्छे से हमारा धूप लग जाए। तो तीन दिन हमने अच्छे से अचार में धूप लगा लिए हैं। हमारा अचार जो है अच्छे से बन के तैयार हो चुका है। हम आप लोग को खोल के दिखाते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड, अचार का कलर देखिए, वाह। तो हमने पहले कितना सारा अचार में तेल डाले थे, तो तेल जो है सारे अचार ने पी लिया। ये देखिए, आपको अगर ड्राई वाला अचार चाहिए तो आप अचार को ऐसे ही खा सकते हो, और अगर आपको थोड़ा सा लिक्विड चाहिए तो यहाँ पर थोड़ा सा तेल गरम करके अचार में डाल सकते हो। अब हम यहाँ पर एक कांच का जार ले लिए, उसको हम अच्छे से धो के सुखा लिए हैं। उसमें हम सारे अचार को डाल के अब स्टोर कर लेंगे। अब जब भी अचार को निकाले, सूखा चम्मच से ही निकाले फ्रेंड, उसमें पानी नहीं होना चाहिए वरना आपका अचार ख़राब हो जाएगा। तो देखें ना फ्रेंड, कितना इजी से हम आप लोग को अचार बनाने का तरीका दिखाए हैं। इस तरह से आप अचार को बना के सालों साल स्टोर करके रख सकते हो, आपका अचार कभी ख़राब नहीं होगा। अब हम यहाँ पर एक कटोरी के करीब तेल को गर्म करके ठंडा कर लिए हैं, उसको डाल देंगे। ज़्यादा मात्रा में तेल डालने से अचार आपका ख़राब नहीं होगा और ज़्यादा सॉफ्ट होगा। तो ये लीजिए, हमारा परफेक्ट अचार बन के हो चुका है तैयार। अब हम इसका ढक्कन बंद कर देंगे और दो से तीन दिन हम फिर इसी तरह से धूप लगा देंगे। ये रेसिपी आप लोग को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। वीडियो के अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिलहाल के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।